शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 31 मार्च 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब इकतीस मार्च 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में तीस मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस के रूप में मनाया गया। तो दोस्तों, हर साल तीस मार्च को राजस्थान का फाउंडेशन डे स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। और दोस्तों 1949 में 1949 में 30 मार्च को ही राजस्थान की स्थापना की गई थी, इसीलिए 30 मार्च को हर साल राजस्थान का स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में एमिरेट्स विल्फ्रेड ब्रूटसर्ट जी ने स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार 2022 जीता। तो दोस्तों, प्रोफेसर एमिरेट्स विल्फ्रेड ब्रूटस्टर ब्रूटसर्ट जी ने स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार, स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 के रूप में सम्मानित किया गया दोस्तों उनको। और दोस्तों, उनको यह पुरस्कार क्वांटिफाई एनवायरमेंटल इवापोरेशन के लिए दिया गया। तो क्लाइमेट चेंज के बारे में उत्कृष्ट कामगिरी के लिए एमिरेट्स विल्फ्रेड ब्रूटसर्ट जी को स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया दोस्तों। और दोस्तों, ब्रूटसर्ट जी अमेरिका के कार्नेल यूनिवर्सिटी के में इंजीनियरिंग एमिरेट्स में प्रोफेसर है दोस्तों। और स्टॉकहोम वाटर अवार्ड यह दुनिया का सबसे प्रेस्टिजियस वाटर अवार्ड है, नोबेल प्राइज ऑफ वाटर भी कहा जाता है दोस्तों स्टॉकहोम वाटर अवार्ड को। और दोस्तों 1991 से इस पुरस्कार को देना शुरू किया गया था। स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट यह पुरस्कार प्रदान करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में एमिरेट्स विल्फ्रेड बुटसर जी ने स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार 2022 जीता दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में फ्रांसिस कैरी जो कि एक अफ्रीकी है, उन्होंने प्रित्जकर पुरस्कार जीता था। और दोस्तों, प्रित्जकर पुरस्कार जीतने वाले वह पहले अफ्रीकी बने गए थे। और हाल ही में डेनिस पार्नेल सुलिवन जी ने एबल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया था। Gilbert Houngbo ji international labour organisation के अध्यक्ष बनने वाले पहले अफ्रीकी बन गए। हाल ही में एमिरेट्स विल्फ्रेड ब्रुटसर जी ने स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार 2022 जीता दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया नामक पुस्तक को श्याम प्रसाद जी ने लिखा। तो दोस्तों, हमारे भारत के vice president M Venkaiah Naidu ji ने स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया इस किताब को लॉन्च किया। और दोस्तों, आंध्र प्रदेश के सामाजिक कार्यकर्ता सोमपल्ली सोमैया उनकी जीवन कहानी पर आधारित है दोस्तों यह बुक स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया। और दोस्तों, युवाओं को समाज कल्याण के लिए जीवन समर्पित करने के लिए प्रेरित किया था दोस्तों सोमैया जी ने, इसीलिए इनकी कहानी पर, जीवनी पर श्याम प्रसाद जी ने स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया नामक पुस्तक को लिखा है दोस्तों। और दोस्तों, हाल ही में नमिता गोखले जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था दोस्तों, जो कि इंग्लिश के लिए था। उनकी novel thing to leave behind के लिए दया प्रकाश सिन्हा जी को हिंदी का साहित्य पुरस्कार जीता था अपने नाटक सम्राट अशोक के लिए। और गीता पिरामल जी ने Rahul Bajaj an extraordinary life नामक पुस्तक लिखी थी दोस्तों हाल ही में। तो दोस्तों, हाल ही में स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया नामक पुस्तक को श्याम प्रसाद जी ने लिखा है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022।
को महाराष्ट्र ने जीता। तो उदयपुर राजस्थान में आयोजित इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 को महाराष्ट्र ने जीता। तेईस से छब्बीस मार्च तक आयोजित इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 को महाराष्ट्र ने जीता दोस्तों। तो दोस्तों महाराणा प्रताप खेल गाँव स्विमिंग पूल में आयोजित इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 को महाराष्ट्र ने जीता दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में पूजा जातियान जी ने, जो कि हरियाणा से है, उन्होंने प्यारा तीरंदाजी वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई थी पूजा जातियान जी। तो दोस्तों हाल ही में इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 को महाराष्ट्र स्टेट ने जीता है दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में मेदांता, जो कि एक गुरुग्राम का हॉस्पिटल है, उसको चुना गया। तो Newsweek world's best hospital 2021 awards में भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में मेदांता द मेडिसिटी को चुना गया दोस्तों। मेदांता द मेडिसिटी को दिया गया यह पुरस्कार लगातार तीसरी बार भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में चुना गया मेदांता द मेडिसिटी को दोस्तों। और मेदांता यह भारत का एकमात्र प्राइवेट हॉस्पिटल निजी अस्पताल है जो वर्ल्ड्स बेस्ट हॉस्पिटल की 2022 बेस्ट लिस्ट में टॉप 150 में शामिल है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में मेदांता द मेडिसिटी जो कि गुरुग्राम में स्थित है, उसको यह सम्मान दिया गया दोस्तों। अभी एम्स भुवनेश्वर ने तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार जीता था। और दोस्तों हाल ही में एआईजी हॉस्पिटल्स के अध्यक्ष डॉक्टर डी नागेश्वर रेड्डी जी को रुडोल्फ वी शिंडलर अवार्ड जीता था। यह पुरस्कार जीतने वाले वह पहले भारतीय बने थे। और भानुमत भानुमति घिवला जी को नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। एस वी सरस्वती जी को नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया था। और नेशनल डॉक्टर्स डे अपन एक जुलाई को मनाते हैं। हाल ही में भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में मेदांता द मेडिसिटी जो कि गुरुग्राम में स्थित है, इसको चुना गया। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। हाल ही में डॉक्टर रेणु सिंह जी को वन अनुसंधान संस्थान यानी कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट एफआरआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। तो पर्यावरण, वन और क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री के द्वारा देहरादून में वन अनुसंधान संस्थान के अगले निदेशक के रूप में डॉक्टर रेणु सिंह जी को चुना गया दोस्तों। तो दोस्तों फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की यह दूसरी महिला निदेशक बनेगी दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में आई फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट के अनुसार क्षेत्रफल के अनुसार मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन है और हरियाणा में सबसे कम वन है दोस्तों। और वन क्षेत्र में सबसे ज़्यादा वृद्धि आंध्र प्रदेश में पाई गई, दिखी गई दोस्तों। तो हाल ही में डॉक्टर रेणु सिंह जी को वन अनुसंधान संस्थान यानी कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट एफआरआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में एसएससी के अध्यक्ष के रूप में एस किशोर जी को नियुक्त किया गया। इफ्को के अध्यक्ष के रूप में दिलीप संघानी जी को नियुक्त किया गया। एनसीईआरटी के डायरेक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी जी बन गए। तो दोस्तों हाल ही में डॉक्टर रेणु सिंह जी को वन अनुसंधान संस्थान फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट एफआरआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में साफ यानी कि South Asian Football Federation under eighteen women's championship का 2022 का खिताब भारत ने जीता। तो South Asian Football Federation under eighteen football championship women's के तीसरे एडिशन को भारत ने जीता। फाइनल में बांग्लादेश को हराकर भारत ने सैफ यानी कि South Asian Football Federation under 18 women's championship 2022 का खिताब भारत ने जीता। तो दोस्तों झारखंड के जमशेदपुर में आयोजित सैफ अंडर 18 वुमेन्स चैंपियनशिप 2022 का खिताब भारत ने जीता दोस्तों बांग्लादेश को हराकर। नेक्स्ट चलते हैं। हाल ही में रोजगार और कौशल को बढ़ावा देने के लिए तेजस पहल को शुरू किया। तो दुबई एक्सपो 2022 में भारत के प्रतिनिधि के रूप में गए थे अनुराग ठाकुर, हमारे खेल मंत्री। उन्होंने ही अभी रोजगार और कौशल को बढ़ावा देने के लिए तेजस पहल को शुरू किया। यह एक इंटरनेशनल प्रोग्राम है दोस्तों। तेजस का फुल फॉर्म होता है training for Emirates jobs and skills दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में रोजगार और कौशल को बढ़ावा देने के लिए तेजस प्रोग्राम, तेजस पहल को शुरू किया गया था। तो दोस्तों जिसका उद्देश्य क्या है, तो फॉरेन में जॉब करने वाले भारतीयों को ट्रेनिंग देने के लिए यह पहल, यह प्रोग्राम को शुरू किया। तो हाल ही में रोजगार और कौशल को बढ़ावा देने के लिए तेजस पहल प्रोग्राम को शुरू किया गया हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं। हाल ही में मेघालय राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की संभावित सूची में शामिल किया गया। तो संभावित सूची यानी कि टेंटेटिव लिस्ट में से भविष्य में किसी को भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया जा सकता है दोस्तों। तो दोस्तों लिविंग रूट ब्रिज यह मेघालय राज्य के स्पेशलिटी है। यह भारतीय रबर का पेड़ होता है। इन पेड़ों की जड़ों से यह एक ब्रिज बनाए जाते हैं और दोस्तों जयंतिया, जयंतिया और खासी लोगों के द्वारा बनाए जाते हैं दोस्तों लिविंग रूट ब्रिजेस। यह रूट से 500 सालों तक भी जिंदा रह सकते हैं दोस्तों। तो हाल ही में मेघालय राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की संभावित लिस्ट यानी कि टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया। दोस्तों नेक्स्ट बोलते हैं। हाल ही में डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम को विकसित किया। तो कॉर्नर में छुपे दुश्मनों को मारने के लिए डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम को विकसित किया दोस्तों। और दोस्तों इस वेपन का आगे वाला हिस्सा थोड़ा मूव कर सकता है, जिससे कॉर्नर में छिपे दुश्मनों को ढूंढ कर मारा जा सके और देखने के लिए एक कैमरा और डिस्प्ले भी होता है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम विकसित किया है दोस्तों और जम्मू कश्मीर और सीआरपीएफ में तैनात कर दिए गए हैं कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम को विकसित किया है। बात अभी डीआरडीओ की है। Defence research and development organisation जिसकी स्थापना 1958 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और जिसके करंटली अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम विकसित किया दोस्तों। नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में 25 मार्च को international day of remembrance of slavery victims के रूप में मनाया गया। तो स्लेवरी विक्टिम्स के स्मरण के लिए यह अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो हर साल 25 मार्च को international day of remembrance of slavery victims के रूप में मनाया जाता है दोस्तों, जिसकी 2022 की थीम क्या थी दोस्तों? तो साहस की कहानी। यह international day of remembrance of slavery victims की थीम है दोस्तों 2022 की। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में मोदी स्टोरी नामक वेबसाइट को सुमित्रा गांधी कुलकर्णी जी ने लॉन्च किया। तो महात्मा गांधी जी की ग्रैंड डॉटर सुमित्रा गांधी कुलकर्णी जी ने मोदी स्टोरी नामक वेबसाइट को अभी लॉन्च किया और यह एक वेब पोर्टल है जिसका उद्देश्य है प्रधानमंत्री मोदी जी से संबंधित इंस्पिरेशनल कहानियों को जनता तक पहुंचाना। इस वेबसाइट पर उन लोगों के द्वारा कहानियाँ लिखी है जिन्होंने अपने जीवन के किसी भी मोड़ पर प्रधानमंत्री के साथ सफ़र किया हो। तो दोस्तों हाल ही में मोदी स्टोरी नामक वेबसाइट को महात्मा गांधी जी की ग्रैंड डॉटर सुमित्रा गांधी कुलकर्णी जी ने लॉन्च किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे इकतीस मार्च 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। अपन आज क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। तो हाल ही में तीस मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया। हाल ही में एमिरेट्स विल्फ्रेड ब्रुटसर्ट जी ने स्टॉकहोम वाटर पुरस्कार 2022 जीता। हाल ही में स्फूर्ति प्रदत्त श्री सोमैया नामक पुस्तक को श्याम प्रसाद जी ने लिखा। हाल ही में इक्कीसवीं नेशनल पैरा स्विमिंग चैंपियनशिप 2022 को महाराष्ट्र टीम ने जीता। हाल ही में भारत में बेस्ट प्राइवेट हॉस्पिटल के रूप में मेदांता द मेडिसिटी जो कि गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है, इसको चुना गया। हाल ही में डॉक्टर रेणु सिंह जी को वन अनुसंधान संस्थान एफआरआई यानी कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। हाल ही में South Asian federa football federation under eighteen women's championship 2022 का खिताब भारत ने जीता। फाइनल्स में बांग्लादेश को हराकर हाल ही में रोजगार और कौशल को बढ़ावा देने के लिए तेजस प्रोग्राम को शुरू किया हमारे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर जी ने। हाल ही में मेघालय राज्य के लिविंग रूट ब्रिज को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की संभावित सूची यानी कि टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया। हाल ही में डीआरडीओ ने कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम विकसित किया। हाल ही में 25 मार्च को international day of remembrance of slavery victims के रूप में मनाया गया। हाल ही में मोदी स्टोरी नामक वेबसाइट को महात्मा गांधी जी की ग्रैंड डॉटर सुमित्रा गांधी कुलकर्णी जी ने लॉन्च किया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे इकतीस मार्च 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. This is Guru भाई साइनिंग ऑफ। जयशंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।